तू हिर्सो हवस को छोड़ मियां, क्या देश बदेश फिरे मारा। कज़ाक अजल का लूटे है, दिन रात बजा कर नक्कारा। क्या बदिया भैंसा बैल शुतर, क्या गोली पत्ता सरभारा। क्या गेहूं चावल मोट मटर, क्या आग धुआं और अंगारा। सब ठाट पड़ा रह जावेगा, जब लाद चलेगा बंजारा। मेरे दोस्तों, अल्लाह ने इंसान को बड़े इम्तिहान में पैदा फरमाया है। ये दुनिया धोखे का घर है, मच्छर का पर है, मकड़ी का जाला है। हर गुजरती हुई सात हमें हमारी मौत हमारी मंजिल से करीब ले जा रही है। अफसोस कि बेशुमार लोग हम में ऐसे हैं कि जिनसे पूछो कि मियां क्या हो रहा है, तो कहते हैं कि बस टाइम पास कर रहा हूं, वक्त गुजार रहा हूं। मेरे रफीक, टाइम पास करने की चीज नहीं है। सारी दुनिया की दौलत और असबाब मिलकर भी मुझे एक गुजरा लम्हा नहीं लौटा सकते। घड़ी की टिक टिक हमें यह समझा रही है कि गया वक्त फिर वापस नहीं आएगा। गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मना दी, गर्दों ने घड़ी उम्र की एक और घटा दी। मैं 20 साल का हो गया, अब मैं 30 साल का हो गया, अब मेरी उम्र बढ़कर 40 बरस हो गई। नहीं नहीं, ये उम्र बढ़ नहीं रही है बल्कि घट रही है। उम्रे दराज मांग कर लाए थे 4 दिन, दो आरज़ू में कट गए, दो इंतजार में। मुसाफिर कभी रेलवे स्टेशन को घर नहीं बनाया करता। इस दुनिया की मिसाल उस रेलवे स्टेशन से ज्यादा नहीं है, एक सराय से बढ़कर नहीं है कि जहां मुसाफिर सुस्ताता तो जरूर है मगर कयाम हरगिज नहीं करता, बसेरा बिल्कुल नहीं बनाता। मुसाफिर शब से चलते हैं जो जाना दूर होता है। देखो देखो कि हर तरफ जनाजे उठ रहे हैं। वो जो कल सबका चहीता था, खिलखिलाता था, करता था, डकारता था, आज कैसा 6 फुट नीचे qabr के अंधेरों में सफेद चादर ओढ़े बेबस पड़ा है। कब तक कहोगे कि मरते मरते बच गया? कब तक कहते रहोगे कि मरते मरते बच गया? एक दिन जरूर आएगा कि जब बचते बचते मर ही जाओगे। वही बाजार जहां रेशम के थान सज रहे हैं, उसी बाजार में कफन का सफेद लट्ठा भी तो मिल रहा है। वो जो कल अपनी दौलत, अपनी शोहरत, अपनी कुव्वत पर नाजा था, आज उसके जिस्म को qabr के कीड़े खा चुके और उन कीड़ों को भी दूसरे कीड़े खा गए। देखते नहीं हो कि वो शख्स कि जिसके मरने पर उसके घर वाले दुहाई देते थे, कहते थे कि अब हम कैसे मुस्कुरा सकते हैं, अब खुशी का हमसे कोई वास्ता नहीं रहा, आज उन्हीं के घरों से नाचने गाने की आवाजें आ रही हैं, शादियाने बज रहे हैं।
मेरे दोस्त, इस दुनिया से क्यों जी लगाते हो कि जिसकी फितरत में ही बेवफाई है। ये जिंदगी भी कोई जिंदगी है जो मौत के हाथ जेर हो जाए? वो दौलत कोई दौलत है जो मौत की मुसीबत में काम ना आ सके? वो जवानी भी कोई जवानी है जिसे झुर्रियों भरा बुढ़ापा निगल जाए? नहीं, ऐसी जवानी और ऐसी दौलत और ऐसी ताकत का कोई फायदा नहीं है। तुझे पहले बचपन ने हर सू खिलाया, जवानी ने फिर तुझको मजनू बनाया, बुढ़ापे ने फिर आके क्या क्या सताया, अजल तेरा कर देगी बिल्कुल सफाया। यही तुझको धुन है रहूं सबसे बाला, है जीनत निराली हो फैशन निराला, जिया करता है क्या यूं ही मरने वाला, तुझे हुस्न जाहिर ने धोखे में डाला। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। मेरे अजीज भाई, तौबा कर लो, तौबा कर लो कि इसी में आफियत है। हमारे रब की रहमत हर शय का अहाता किए हुए है। उस पाक जात ने अपनी किताब में यह फरमा दिया कि मैंने रहमत को खुद पर लाजिम कर लिया है। अल्लाहु अकबर। वो रहमान जो हर नेक काम का बदला 10 गुना देता है और गुनाह को बस एक ही शुमार करता है। वो जो गुनाह के इरादे को गुनाह में शुमार नहीं करता, मगर नेकी के इरादे से ही नेकी का शुमार करने लगता है। राह हक में खर्च किए हुए हर पैसे को 700 गुना तक अजर में तब्दील कर देता है और सच्ची तौबा करने वाले की तौबा कबूल फरमाता है और उस तौबा पर कायम रहने वाले के गुनाहों को सवाब से तब्दील कर देता है। जरा सोचो, हम कितने बदकिस्मत बदनसीब होंगे अगर अल्लाह की इस बेमिसाल रहमत के बावजूद जहन्नुम के घड़े में जा गिरें। ये मत सोचो कि इधर तौबा करता हूं उधर टूट जाती है, बल्कि ये सोचो कि इधर तौबा की और उधर सारे गुनाह माफ। हमारा रब ऐसा ही रहमान रहीम करीम है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है कि बदबख्त है वो शख्स, बदनसीब है वो शख्स जो तौबा की उम्मीद पर गुनाह करे और जिंदगी की उम्मीद पर तौबा को मुल्तवी रखे। मेरे भाई, शैतान बड़ा धोखेबाज है। इसके बड़े धोखों में से एक धोखा यह भी है कि वो हमें बड़ी मासूमियत से यह दावत देता है कि दुनिया और आखिरत साथ साथ लेकर चलो, लेकिन दर हकीकत इस बात से वो हमें यह समझाता है कि नमाज भी पढ़ लो और झूठ भी बोल लो, ज़कात भी दे दो और सूद भी ले लो, रोजा भी रख लो और नाच गाना भी देख लो, जिक्र भी करो और गाली भी दे लो। वो हमें भुला देना चाहता है कि दुनिया को Deen के मुताबिक बनाना असल Islam है।
दोस्तों, तौबा करके खुद को कयामत के लिए तैयार करो। सर में दर्द होता है तो हम ये नहीं कहते कि जो होगा देखा जाएगा, फौरन दर्द की गोली खाते हैं। पैसे का मसला हो तो ये नहीं कहते कि जो होगा देखा जाएगा, फौरन हिसाब किताब करते हैं। जरा सोचो तो कि कितना बड़ा मसला है कि मौत हर लम्हे दबे पांव हमारे करीब आ रही है, और कितनी बड़ी हिमाकत है कि हम ये सोचे बैठे हैं कि जो होगा देखा जाएगा। दोस्तों, जरा सोचो कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ना तो Quran किताबी शक्ल में मौजूद था और ना ही हदीस की कोई किताब थी, लेकिन फिर भी सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हु अजमईन की जिंदगी Quran और सुन्नत का नमूना थी। आज हर घर की अलमारी में Quran मौजूद है, लाखों हदीसों की किताबें हैं, मगर ईमान हासिल नहीं। वजह क्या है? वजह यह है कि Deen सिर्फ किताब पढ़ने से नहीं, मगर उस पर अमल करने की मेहनत से आता है। सदका हो, Tableegh हो, जिहाद हो या निजाम खिलाफत की कोशिश, सब इसी मेहनत का हिस्सा है। दोस्तों, सोचो तो सही कि हम क्या जवाब देंगे, हमारा रिप्लाई क्या होगा जब पूछा जाएगा कि तुम्हारे दरमियान तुम्हारे रब की आखिरी किताब मौजूद थी तो तुमने उसे कितना समझा, कितना उस पर अमल किया। क्या कहेंगे कि हमने MBA, MSc, ACCA कर लिया, लेकिन अल्लाह की किताब पर गौर करने का टाइम ही नहीं मिला। हमने दिलो जान से इंग्लिश तो सीखी, लेकिन अरबी सीखना तो दूर, उसे अपनी जबान में समझा तक नहीं। हमने एक दूसरे पर कुफ्र और बिदत के फतवे तो बहुत लगाए, लेकिन क्या हमारे अकीदे में कोई नुक्स तो नहीं, ये कभी Quran से देखा ही नहीं। याद रखिए, उस दिन हम ये कहकर हरगिज नहीं बच सकते कि हमने वो किया जो मौलाना साहब ने कहा और उनके कहे को कभी Quran पर परखा ही नहीं। वो जमाने में मुअज़्ज़िज़ थे मुसलमान होकर, और तुम खार हुए तारिक Quran होकर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।